आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बनाना आइस्क्रीम जो की सिर्फ दो चीजों से बनती है और बहुत टेस्टी बनती है तो चलिए शुरू करते हैं बनाना आइस्क्रीम यह कोको पाउडर है और यह है बनाना जिसको की मैंने डीप फ्रीजर करके रखा हुआ था दो थीम घंटे से फ्रीजर में रखा था यह एकदम चिल्ड है तो इनको हम मिक्सी में मिक्स कर लेते हैं पहले हम यह एकदम चिल्ड बनाना इसमें डाल देंगे जार में इसमें डाल अब हम इसको मिक्स कर देंगे तो यह देखिए यह एकदम तयार हो गई है अब हम इसको इसमें पलट लेंगे यह बहुत टेस्टी बनती है बहुत जल्दी बन जाती है और अच्छी भी लगती है इसमें आप अलग अलग तरह का फ्लेवर भी डाल सकते हैं और बिल्कुल बनाना भी रख सकते हैं अब मैं इसको फ्रीजर में चार से पांच घंटे के लिए इसको जमने के लिए रख देंगे ताकि यह आइसक्रीम बढ़िया सी जम जाए तो यह देखिए पांच घंटे हो गई है और आइसक्रीम बहुत बढ़िया जम गई है यह देखिए एकदम फसकला सा आइसक्रीम ज मैंने बना के रखा है इसके साथ हम आइस क्रिम को डेकोरेट करेंगे बहुत अच्छी लगती है और ये बनाने में भी बहुत इजी है ये भी मैं आपको एक दिन सिखा दूँगी तो ये देखिए बढ़िया सी बनाना आइस क्रिम बिल को को तेयार हो गई है कैडम लाइज शूगर हमने उपर लगाई है ये भी बहुत अच्छी लगेगी आप बनाएगा और खाएगा जरूर बताएगा आपको ये कैसी लगी कि लगाएगा भ hmगा टुडब गएगा जरूर बताएगा लगेगागा लगे तुर आपको ये सार और cent सिहां जर्व हो आपको एमBeदो साथने और हैं ये खावागाा जरूर को पाढ़ जरूर पुरू ह還 को सार और झाल